जी हलो एवरीवान चैंपिएंट्स अफ क्लास 10 जैसे में तो दुश्यंद्ध भोला सर और जैसा कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में लास्ट वीडियो में बताया था क्या बताया था मैंने आपको चैप्टर हम में जो स्टार्ट किया था आपको बिल्कुल ध्यान होगा ग्लिम्स ऑफ इंडिया जिसके तीन पार्ट थे और तीनों पार्ट की समरी हमने आपस में डिसक्स किया समझा उसको बारिर्कियों से और आज हमने सेम चैप्टर के क्लिम्सिस ऑफ इंडिया के क्योशन आंसर डिसक्स करने हैं तो बेटा आई अर्ज यू तो गेट रेडी विदे पिन और नोट्बूक क्लिया अग्यों कि पहला जो कॉशन आपका पैसिज की फॉर्म में है ठीक है अब पैसिज एक बार देखिए दूरिंग आवर कंपैनियन कंपैनियन का मतलब बेटा क्या है आप लिख सकते है ना पता हो तो पता हो तो अच्छी बात है साथी कंपैनियन एंड गाइड यूज तो कम आट अट लीस ट्वाइड देखिए किसकी बात और यह बेकर की वन्स ही सेट आउट इन ऑन्निग और इस सेलिंग और अगें वेनी रिटूर्ण आफ्टर एंप्टिंग इस यूज बास्केट सारा का सारा समाम बिक्ट चुका था बास्केट खाली हो गई थी दें जिंगलिंग थर्ट आफ इस बांबू आवाज जो मैंने आपको बताई थी समरी में वोकस तब प्रमप्लीप आज बीरंग रीट पर अग्रीट इम और मख्रिया तरह से मिलने रीट करने ऐसा की था था ने एव जो प्यार था वो लॉफ का था बैट के पीसका था नोट पर बूट बाइस अब पास्काइन और बास्काइन ते मेर्सेड यूप आप रख था यूज बैंगल ब्रेट कल बताया था मैंने आपको ब्रेट जो बैंगल की शेप में है क्योंकि मीटी हुआ करती है तो आए ज़र देखते से क्विश्चन क्या कह रहे है वो हाओ डिट दा चिल्डरन रिगाड आप बेकर इन देर चाइल्डूट पहले कोशन समझी बेटा अच्छे से हाओ डिट दा चिल्डरन बेकर को कैसे वेलकम कैसे रिगाड करते थे जब वो छोटे थे तो आंसर लिखेंगे आप मेरे साथ मैं बोल रहा हूं दा चिल्डरन इन देर चाइल्डूड रिगाड़िट दा बेकर आज देर फ्रेंड कंपैनियन जिसका बतला मैं आप बता चुका हूं आपको लिखा भी है स्क्रीन पर देखिए साथी कंपैनियन एंड गाइड सेकेंड कुष्चिन वें दिड़ बेकर कंदा सेकेंड टाइम पूछा गया है कि बेकर दिन में सेकेंड टाइब कब आया करते थे तो आंसर किया इसका लिखिए मेरे साथ साथ आप दा बेकर केम दा बेकर केम दा सेकेंड गडाइब करते लिखिए फेड़ गिए फेड़ी बस्के इसकी बडी बस्केM moving to the third question now what made the children wake up from sleep aici क्या चीज़ थी कि बच्चों को सुभा सुभा उठना पड़ता था तो आप सबको बता इसका अंसर लिख लेते आईए जरा the jingling third of the sound में ने बताई थी आपको याद है the jingling third of the baker's bamboo woke up the children woke up the children clear what did the children it's not long it's launch it's a cabling up launch under key echo tamanna it's a launch temptation case activa okay so what did the children launch for the key answer the children launched for the bread bangles the bread bangles so far we have been four questions of the passage moving ahead what we are going to do is as you all can see another passage in front of you I a fellow perfect birthday they saved the stimming hot liquid almost everyone in their compartment was drinking p2 पहले तो मेरा यह कोश्चन है कि बताओ यह पैसिज किस चेप्टर से है बिल्कुर सही बोला आपने आप सबके सब हो मैं सही बोल साहां एक डम वर टी फ्राउं असम लियर है राजवीर यं प्रांजोर प्रांजॉर है कि कह आये आए ये आए झाल करती नोग और अवर 80 करोर कॉप पची अव्या ड्रूंक आउट ऑफ दा स्टेशन प्रांजोल बरेट नोस इनिस क्या पढ़ रहा था वो मैंने कल भी बताया था आपको लास लेक्चर में डिटेक्टिव बुक याद है आपको वेरास राजबीर भार की सेनेरियों को एड्मायर कर रहे थे चलिए हूँ आर दे यहाँ पर दे कोन है आप सबको बता दो करेक्टर आप लेख सकते हो यह कोमा दे आर या फिर दे रेफर्स तू दे रेफर्स तू प्रांजोल और राजबी क्लिया वाट इस दा होट लिक्विड किस लिक्विड की बार कर रहे हैं जो गरम है आप सबको पता है बो स्मार्ट ओ आप दा होट लिक्विड इस दा होट लिक्टिविट इस पी अग्री और नॉट बिल्कुर सर बिल्कुर अग्री ग्रेट थर्ड कुस्टिन विच स्टेट्मेंट ओफ राजवीर पॉइंट्स तो हिस पॉपुलारिटी ओफ टी ऐसी क्या स्टेट्मेंट थी जब पता लगता है कि राजवीर के पास काफी सारी नॉलेज्ज है टी के बारे में देखिए जड़ा राजवीर स्टेट्मेंट डाट डाट ओवर 80 करोर कप्स ओफ टी आर ड्रंक एवरी डेट थूआउट दा वर्ड आपको कोशन मार्क नहीं लगाना है आंसर में आपको सिर्फ यहां से कॉपी करना है राइट रॉम यह तिल यह पॉइंट्स टू दा इसके आगे वर्ड के आगे पॉइंट्स टू दा पॉपुलैरिटे ओफ पॉपॉपुलैरिटे ओफ टीर भूऊट बढ़िया बेटा चलिए आगे बरते लिए चो के स्काइब कर ऊइंस कत का प्रांजोल के स्टार्ट होने के बाद यह बात क्या करता है वह एकिटेक्टिव भुग परता एक पूरण से लिख लेते हैं इसका however the train सटेड्स प्रांजोल स्टार्टेइट टु क्तार्ट टू अब करता है इसका इसकाॉंत चलिये, moving ahead, सारे question, I thoroughly believe कि वो उनके answer आपको आते है, because yesterday itself, we discussed about the every, I mean tiny point of chapter, am I right or wrong? खीक है, and I try to revise during the lecture only, revision भी मैंने अपकी lecture में ही कल करवा दी थी, so that no point can be skipped or lift, clear, clear, target क्या है, handsome percentage लाने का बोर्स में, clear, चलिये, देख पारे हो गया, बेटा, long type question आपके आगए है, जो कि approximately 60 words के होते है, question पढ़ते हैं, क्या है, क्या चाहरा है वो question में हम से, what did the baker wear in those days, मुझे पता है कि आपकी दिमाग में answer पहले आचुका है, वो स्मार्टो आप, what did he look, like, what did the author estimate from his appearance, याद आरा है कुछ, कपाई, हाँ सर आरा है आज, तो आई ये लिखते है, लिखिये बेटा, the baker, in those days, had a, peculiar dress, एक्दम यूनीक थी, peculiar, P-E-C-U-L-I-A-R, it was known as, it was known as kabbaai, full stop, it was a single piece, long frog, वो कपाई जो होती थी थी बेटा, वो सिंगल पीस होती थी, long काफी होती होती थी, नीश सख होती थी थी वो, long frog type, reaching down to the knees, full stop, in the childhood days, the author saw, the baker, wearing a, wearing a shirt and trousers, shirt and trousers, बिल्कुर सही समझे हो आप, ठीके, trousers का मतलब बेटा, यहाँ पर यह नहीं है कि, वो एक बार में तीन-तीन trouser पहनते थे, no, we all have two legs, तो एक, एक right side को बोले के trouser, और left को बोले के trouser, जब दोनों मिल जाएगे, तो क्या बोल देंगे, इसको trouser, pant एक ही होती है, दो पार्ट होती है, trousers, बढ़ी आगे, full stop, these were shorter than, these were, shorter than, full length, and, longer than, half bent, मतलब की, half bent से तो वो लॉंग हुआ करती थी, और trouser से वो छोटी हुआ करती, ठीक है, full stop, the author estimated, from the baker's appearance, that he, earned, sufficiently, that he earned, sufficiently, बेकिंग मॉदा प्रोफिटेबल प्रोफेशन देन तब बेकर और इस फैमली नेवर स्टाव उनकी बेकर और बेकर की फैमली को कभी भी भूखा नहीं मरना पड़ा भूखा मरने को बोलते स्टाव इक टेस्टिफाइड दाट ही वोस रिच दियू तो दाट जो वो काम किया क का दा ओथर कंपेर्स दबेकर विदा जैक फ्रूट हिमरसली क्लिया मतलब की हिमरसली का मतलब मजाग बनाना मस्ती का क्लिया सेकिंड कोशन पर आ गए हैं बेटा हाव वन के नेंजॉए लाइफ रीजन ओफ कुर्ग में एक व्यक्ति कैसे एंजॉए कर सकता है यह बताया गया है पहली बात बताई गई है कि कुर्ग बात वाके में ही एक डिजर्विंग प्लेस है वर्ट सिंग प्लेस है और वर्ट ए जाते हैं काथे जोए करके आते हैं इस पीपल आर सेमर्ज वाके पीपल को के पीपल विल और एक बहुत अच्छा नेचर होस्पी टैलिटी का मतलब अब लिखेगी मैं बोल रहा हूँ मेहमान नवाजी का मतलब क्या हुआ मेहमान नवाजी तो अगर कोई कूर्ग में जाना चाह रहा है उसको जाना चाहिए कब मैंने आपको कल भी बताया था लास्ट लेक्चर में सेप्टेंबर से लेकर मार्च के महीने तक क्योंकि डूरिना मौन्स वून्स हेवी रेन वहापर होती है जो कि सारा का सारा चांट ट्रिप का स्पॉइल बरबाद कर देती है डैमिज कर देती है कर देती है दकावेरी रिवर इस फेमस फोर मासीर एंड किंग फिशर मासीर मैंने बताया था आपको यह इस टाइप ऑफ फिश किंग फिशर मैंने क्या बताया था आपको एक बोट आर दा जाइंट फिश इन दा फोरेस्ट वन के निज्वाइब अपनी ऑफ स्कूरिल्स लंगूर्स एलेफिंट एक्टरा जंगलों में आपको बताया था राप्लिंग था और था वर था वाटर राप्लिंग था ब्रह्मागिरी हिल गिवस अस दा एंटायर व्यू ओफ कूर्ग आप ब्रह्मागिरी हिल पे खड़े होके पूरा का पूरा कूर्ग आप देख सकते हैं वन के ने इंज्वाकिंग ओवर दरोब ब्रिच रसियों का बना हुआ बिच बिच इट लीज टू दा देखिया आप जो ब्रिच की बात हो रही है आपर इट लीज टू दा सिक्स्टी फोर एकर आइलेंड ओफ निसार गधामा यह आइलेंड का नाम है यह निसार गधामा इंडियास फेमस एंड लार्जेस्ट तिबितन कॉलनी नियर बाय बायलकूप इस फेमस फोर दा बुद्धिस्ट मॉंग् के बुद्धित्म को फोलो करते हैं देवर ओकर एंड येलो रोप इन शॉर्ट वी कें से डाट देयर आर सो मैनी सप्राइज इन कूर और शॉर्ट में हम क्या कह सकते है कि कूर ने अपने अंदर काफी सारे सर्प्राइज को छुपा रखा है और बसा रखा है कि कब खुलें याद भी रखें हमारे दो पैसेज हो गए है बेटा और दो लोग कॉस्टन हो गए है नाव मूविंग टू शॉर्ट किवस्टन आई है हाव डिड़ बेकर्स कीप देर अकाउंट वाट वाट वास देर एकॉनमिक स्टाटर्स बेकर्स अपने एकाउंट का बनाने का तरीका कह था उनका और उनका एकॉनमिक मतलब की फिनेशली कहते थे वो आई है बेकर्स का एक अपना अलगी तरीका था यूस्ट टू कलेक्ट देर बिल्स वहर महीने के अंत में बिल्स क्लेक्ट किया करते थे और जो बिल का हिसाब किताब था आपको सुनने में अजीव लगेगा देर रिकोड़ेट देर मंथली एकाउंट ओन दवाल बाइपेंसिल नो यूजव कॉपी रादा ओन दा वॉल बाइ दिवार पे नाम लिखा किसको कितना समान दिया पेंसिल से कह रहा हूं मैं लिख दिया और महीने के अंत में वो बिल्स क्लेक्ट कर लिए वाइपेंसिल ओ ओन वे ओफ कीपिंग देर एकाउंट बेकिंग वाद प्रॉफिटेबल प्रोफेशन बेकर्स कभी भूखे नहीं मरें देलोगड है विद प्लंप फिजीक हलके से वो थोड़े चबी हुआ करते रहे चबी आम इन अबिट आप पैट आस देवर नेवर पूर गरीब नहीं पैसों की तंगी नहीं थी तो खाना पीना भी उनका अच्छा था दिस वाए उनकी अपिर थूड़ी सी प्लंप फिजीक थी उनकी फ्लंपी हलका सा मूटा ठीक है गोल मटल जैसे होते ना रसगुल्ला टाइब वैस कूर्ग कोल्ड लांड ओ रोलिंग हिल्स की लांड क्यो कहा जाता है कूर्ग is called the land of rolling hills because hills वाकी steepy नहीं है steepy मतलब देखो ये ये steepy steepy नहीं है ज़्यादा और ज़्यादा वो उच्छी भी नहीं नॉमल है उसके बावजूद देन देरार रेन्फोरेस्ट ग्रोन ओवर दिया ओवर दिया ओवर दिया तब ब्रमगिरी हिल्स कमांड आ पैनोरामिक व्यू ओफ दे मिस्टी लैंड से स्केप ऑफ कूल बहुत थुंदर पैनोरामिक आई-केचिंग क्या सब्सक्राइब और अंत में आपकी वो काबिरी आगे वेटा मैश दी फॉलोविंग आ गए है कुछ वर्ट से हमें मैच करने है और इसको लिखना भी है ठीक है पहला वर्ट देखिए आप ट्या दिखराए आपको हराल डिंग का ओप्षण क्या है कुछ भी एन्नाउंस करना क्या करना इनॉंस करना ऑपन वैसे बहुत सिंपल सा मेनिंग है खोलना लेकिन यहापर क्या है पबलिक स्टेट्मेंट अपाउट एक्रैक्टर और क्वालिट लेट बैक गोईंग डाउन अक्लिफ बाइफ फिजीक श्लाइडिंग डाउन रोप यह स्पोर्ट का ना में बताया था मैंने आपको के नोई जिसे बोलेंगे क्या लेट बैक लेट बैक इट वस बिस्टेक ओफ माइन लेट बैक का बेटा ऑप्शन अमारा भी है भी वाला है है ठीक है फोड़ा सा ये कन्फीर रिलाक्ष्ट नौटिंग हरी लेट बैक को हम कैसे आध कर सकते है बैक का मतलब कई सभिछ से और यह बढ़ हुआ है होण अब आते रापलिंग का मतलब क्या है ऑगैं 108 आइए अग्या होता है यह सित आव्रोट चकर जल्दी में होता है गोइंग डाउन एक क्लिफ लगा होता है, हुग टाइप का, बाई फीजीक, स्लाइडिंग ना रोब, और एक रोब होती है, वो आपको बेल्ट से बान देते हैं, क्लिफ लगा देते हैं, और आपको पुछ कर देते हैं, आप लटकते हुए एक काने से दूसरे काने पर जाते हैं इससे बोलते है क्या डरता है इसको रापलिंग इंफेक्ट राप्लिंग की बात करो तो मैं आप सो शेर करना चाहूंगा वनसाइड इडिट अब गई टू धन्होल्टी जो मतूरी से भी उपर है तो रास्ते में स्पोर्ट सायते तो देर डिट राप्लिंग इस वोस्त कोईट अमेजिंग कोईट अमेजिंग हां थोड़ा स वाइड एरिया औरीड उफ Land आप एक पॉइंट पे खडए हैं िसी के साथ यह वाला चेप्टर आपका क्योश्चन अंसर के कम्पलीट होता है वीडियो आप देख रहे हैं इसको आपको question and answer दोनों आपकी notebook में लिखने भी है आपको और जो है पूरा active रहना है विकेस बोर्स कुछ ही समय में आ जाएंगे आपके दरवाजे पर नौक करने के लिए आपको पता भी नहीं चलेगा इसी लिए आप थोड़े active रहिए थोड़े नहीं ज्यादा ही active रहिए मैनत थोड़े ज्यादा करिए मेहनत का मतलब study hours को बढ़ा दीजिए टार्गेट सिरफ पास होना नहीं है यह विद्या प्लेटफॉर्म पे हम सबके सब विश्च करते हैं सारी टीम टीचर्स के हमारी कि बच्चे सिरफ पास ना हो टॉप करें बहुत अच्छे नमर से वह पास हो समझेरे मेरी बात आप बिलकुल समझेरे मुझे पता है काफी अच्छे है आप लोग बेटा देसे दुश्यन भोला यूर मेंटोर साइनिंग ओफ अगले ही लेक्चर में आप करने वाला हो थैंक यू अवरिवान